कफन, जोपने के द्वार पर बाप और बेटा दोनों एक बुझे हुए अलाव के सामने चुपचाब बैठे हुए थे और अंदर बेटे की जवान बीवी बुधिया प्रसव वेदना में पच्छाड खा रही थी. रह रहकर उसके मुँझ से ऐसी दिलहिला देने वाली आवाज निकलती थी कि दोनों कलेजा थाम लेते थे. जाडों की रात थी, प्रकृती सन्नाटे में डूबी हुई, सारा गाव अंधकार में ले हो गया था. घीसु ने कहा, मालूम होता है, बचेगी नहीं. सारा दिन दोड़ते हो गया, जा देख तो आ. माधव चिलकर बोला, मरना ही है तो जल्दी मर क्यों नहीं जाती. देखकर क्या करून, तू बड़ा बेदर्ध है बे, साल भर जिसके साथ सुख चैन से रहा, उसी के साथ इतनी बेवफाई. तो मुझसे तो उसका तड़पना और हाथ पाव पटकना नहीं देखा जाता. चमारों का कुनबा था और सारे गाव में बदनाम. घीसु एक दिन काम करता तो तीन दिन आराम करता. माधव इतना काम चोड़ था कि आद घंटे काम करता तो घंटे भर चिलम पीता. इसलिए उन्हें कहीं मजदूरी नहीं मिलती थी. घर में मुठ्थी भर भी अनाज मौजूद हो तो उनके लिए काम करने की कसम थी. जब दो चार फाके हो जाते तो घीसु पेड़ पर चढ़कर लकडिया तोड़ लाता और माधव बाजार से बेच लाता और जब तक वह पैसे रहते दोनों इधर उधर मारे मारे फिरते. गाव में काम की कमी न थी. किसानों का गाव था, मेहनती आदमी के लिए पचास काम थे. मगर इन दोनों को उसी वक्त बुलाते, जब दो आदमियों से एक का काम पाकर भी संतोश कर लेने के सिवा और कोई चारा न होता. अगर दोनों साधू होते, तो उन्हें संतोश और धैर्य के लिए सयम और नियम की बिलकुल ज़रूरत न होती. ये तो इनकी प्रकृती थी. विचित जीवन था इनका. घर में मिट्टी के दो-चार बरतन की सिवा कोई संपत्ती नहीं. फटे चित्रों से अपनी नगनता को ढाके हुए जीए जाते थे. संसार की चिंताओं से मुख्त. कर्स से लदे हुए. गालियां भी खाते, मार भी खाते, मगर कोई गम नहीं. दीन इतने की वसूली की बिलकुल आशा न रहने पर भी लोग इन्हे कुछ न कुछ कर्स दे देते थे. मटर, आलू की फसल में दूसरों के खेतों से मटर या आलू उखार लाते और भून भान कर खा लेते या दस पाचू को खार लाते और रात को चूसते. घीसु ने इसी आकाश वृत्ती से साथ साल की उम्रकाट दी और माधव भी सपूद बिटे की तरह बाफी के पद्चिहनों पर चल रहा था, बलकि उसका नाम और भी उजागर कर रहा था. इस वक्ड़ी दोनों अलाव के सामने बैटकर आलू भून रहे थे, जो की किसी खेट से खोद लाए थे. घीसु की स्त्रीका तो बहुत दिन हुए, देहांथ हो गया था. माधव का व्याह पिछले साल हुआ था. जब से यह औरत आई थी, उसने इस खांदान में व्यवस्था की नीव डाली थी और इन दोनों बेगेरतों का दोजक भरती रहती थी. जब से वह आई, ये दोनों और भी आलसी और आरामतलब हो गये थे. बलकि कुछ अकरने भी लगे थे. कोई कार्य करने को बुलाता, तो निर्ब्याज भाव से दुगुनी मजदूरी मांगते. वही औरत आज प्रसव वेदना से मर रही थी और ये दोनों इसी इंतजार में थे कि वह मर जाए, तो आराम से सोए. घीसु ने आलू निकाल कर छीलते हुए कहा, जाकर देख तो, क्या दशा है उसकी? चुडेल का फिसाद होगा, और क्या? यहां तो ओजह भी एक रुपया मांगता है. माधव को भाय था, कि वह कोट्री में गया, तो घीसु आलू का बड़ा भाग साफ कर देगा. बोला, मुझे वहां जाते डर लगता है. डर किस बात का है, मैं तो यहां हूँ ही. तो तुम्ही जाकर देखो न. मेरी औरत जब मरी थी, तो मैं तीन दिन तक उसके पास से हिला तक नहीं था. और फिर मुझसे लजाएगी की नहीं. जिसका कभी मुझ नहीं देखा, आज उसका ओगणा हुआ बदन देखू. उसे तन की सुध भी तो नहीं होगी. मुझे देख लेगी तो खुलकर हाथ पाव भी न पटक सकेगी. मैं सोचता हूँ कोई बाल बच्चा हो गया तो क्या होगा? सौंट, बुर्ट, तेल, कुछ भी तो नहीं है घर में. सब कुछ आज जाएगा. भगवान दे तो, जो लोग अभी एक पैसा नहीं दे रहे हैं, वे ही कल बुला कर रुपे देंगे. मेरे नौलर के हुए, घर में कभी कुछ न था, मगर भगवान ने किसी न किसी तरह बेड़ापार ही लगाया. जिस समाज में राद दिन मेहनत करने वालों की हालत उनकी हालत से कुछ बहुत अच्छी न थी, और किसानों के मुकाबले में वे लोग जो किसानों की दुरबलताओं से लाब उठाना जानते थे, कहीं ज्यादा संपन थे, वहाँ इस तरह की मनुवरत्ती का पैदा हो जाना कोई अच्रच की बात न थी, हम तो कहेंगे, गीसु किसानों से कहीं ज्यादा विचारवान था और किसानों के विचार शून्य समूह में शामिल होने के बदले बैठकबाजों की कुछ सित मंदली में जा मिला था, हाँ, उसमें ये शक्ती न थी, कि बैठकबाजों के नियम और नीती का पालन करता, इसलिए जहां उसकी मंदली के और लोग गाव के सरगना और मुख्या बने हुए थे, उस पर सारा गाव उंगली उठाता था, फिर भी उसे ये तस्कीन तो थी ही कि अगर वह फटे हाल है तो कम से कम उसे किसानों की सीजी तोड़ मेहनत तो नहीं कर पढ़ती और उसकी सरलता और निरी हता से दूसरे लोग बेजा फायदा तो नहीं उठाते, दोनों आलू निकाल निकाल कर जलते जलते खाने लगे, कल से कुछ नहीं खाया था, इतना सब्र ना था कि थंड़ा हो जाने दे, कई बार दोनों की जबाने जल गई, छिल जाने पर आलू का बाहरी हिस्सा जबान, हलक और तालू को जला देता था और उस अंगारे को मुह में रखने से ज्यादा खेरियत इसी में थी कि वह अंदर पहुँच जाए, वहाँ उससे थंड़ा करने के लिए काफी सामान थे, इसलिए दोनों जल्द जल्द निगल जाते, हाल जबी उसकी याद ताजा थी, बोला वह भोज नहीं भूलता, तब से फिर उस तरह का खाना और भर पेट नहीं मिला, लड़की वालों ने सबको भर पेट पूरिया खिलाए थी, सबको, छोटे बड़े सबने पूरिया खाई और असली घी की, चटनी, रायता, तीन तरह के स सुखि साग, एक रसेदार तरकारी, दही, चटनी, मिठाए, अब क्या बताओं कि उस भोज में क्या स्वाद मिला, कोई रोक टोक नहीं थी, जो चीज चाहो, मांगो, जितना चाहो खाओ, लोगों ने ऐसा खाया, ऐसा खाया, कि किसी से पानी न पिया गया, मगर परोसने व सुध थी, खड़ा हुआ न जाता था, चटपट जाकर अपने कंबल पर लेट गया, ऐसा दिल दरियाव था वह ठाको, माधव ने इन पदार्थों का मन ही मन मज़ा लेते हुए कहा, अब हमें कोई ऐसा भोज नहीं खिलाता, अब कोई क्या खिलाएगा, वह जमाना दूसरा अब तो सबको किफायत सूचती है, शादी व्याह में मत खर्च करो, ख्लिया कर्म में मत खर्च करो, पूछो, गरीबों का माल बटोर बटोर कर कहां रखोगे, बटोरने में तो कमी नहीं है, हाँ, खर्च में किफायत सूचती है, तुमने एक बीस पूरिया खाए होंगी, 20 से जियादा खाय थी, मैं 50 खा जाता, 50 से कम मैंने न खाय होंगी, अच्छा पका था, तू तो मेरा आधा भी नहीं है, आलू खाकर दोनों ने पानी पिया और वहीं अलाव के सामने अपनी धोतिया ओरकर पाव पेट में डाले सो रहे, जैसे दो बड़े बड़े अजगर गै गी हुई थी, सारी देख धूल से लत्पत हो रही थी, उसके पेट में बच्चा मर गया था, माधव भागा हुआ घीसू के पास आया, फिर दोनों जोर जोर से हाय हाय करने और चाती पीटने लगे, पड़ोस वालों ने ये रोना धोना सुना, तो दोरे हुए आय और पुर इंदार के पास गए, वो इन दोनों की सूरत से नफरत करते थे, कई बार इन्हें अपने हाथों से पीट चुके थे, चोरी करने के लिए, वादे पर काम पर ना आने के लिए, पूछा क्या है बेगिसुआ, रोता क्यूं है, अब तो तु कहीं दिखलाए भी नहीं देता, म दोनों उसके सिरहाने बैठे रहे, दवादारू जो कुछ हो सका, सब कुछ किया, मुदा वह हमें दगा दे गई, अब कोई एक रोटी देने वाला भी न रहा मालिक, तबाह हो गए, घर उजल गया, आपका गुलाम हूँ, अब आपके सिवा कौन उसकी मिट्टी पार लगा हमारे हाथ में तो जो कुछ था, वह सब तो दवादारू में उठ गया, सरकार ही की दया होगी, तो उसकी मिट्टी उठेगी, आपके सिवा किसके द्वार पर जाऊं, जमीनदार साहब दयालू थे, मगर घीस उपर दया करना काले कंबल पर रंग चड़ाना था, जी में तो दो रुपे निकाल कर, फेक दिये, मगर सात्वना का एक शब्द भी मुह से न निकला, उसकी तरफ ताका तक नहीं, जैसे सिर का बोज उतारा हो, जब जमीनदार साहब ने दो रुपे दिये, तो गाव के बनिये महजनों को इनकार का साहस कैसे होता, घीसु जमीनदार के न इधर लोग बास वास काटने लगे, गाव की नर्म दिल्स्त्रिया आकर लाश देखती थी और उसकी बेकसी पर दो बूंद आसु गिरा कर चली जाती थी 3. बाजार में पहुँचकर घीसु बोला लकडी तो उसे जलाने भर को मिल गई है, क्यों माधब? माधब बोला हाँ, लकडी तो बहुत है, अब कफन चाहिए 4. तो चलो, कोई हलका सा कफन ले लें, हाँ, और क्या, लाश उठते उठते रात हो जाएगी, रात को कफन कौन देखता है? कैसा बुरा रिवाज है कि जिसे जीते जीतन धापने को चित्रा भी ना मिले, उसे मरने पर नया कफन चाहिए कफन लाश के साथ जलगी तो जाता है, और क्या रखा रहता है? यही 5 रुपे पहले मिलते, तो कुछ दवा दारू कर लेते दोनों एक दूसरे के मन की बात तार रहे थे, बाजार में इधर उधर घूमते रहे, कभी इस बाजार की दूकान पर गए, कभी उसकी दूकान पर तरह तरह के कपड़े, रेश्मी और सूती देखे, मगर कुछ जचा नहीं यहां तक की शाम हो गई, तब दोनों न जाने किस दैर्वी प्रेरना से एक मधुशाला के सामने जा पहुँचे और जैसे किसी पूर्व निश्चित व्यवस्था से अंदर चले गए, वहां जरा देर तक दोनों असमंजस में खड़े रहे फिर घीसु ने गद्दी के सामने जाकर कहा, साहु जी, एक बोतल हमें भी देना इसके बाद कुछ चिखोना आया, तली हुई मचली आय और दोनों बरामदे में बैटकर शांतिपूर्वग पीने लगे कई कुछ जिया ताबरतोर पीने के बाद दोनों सरूर में आ गए घीसु बोला कफन लगाने से क्या मिलता, आखिर जल ही तो जाता, कुछ बहु के साथ तो न जाता माधव आसमान की तरफ देख कर बोला, मानो देवताओं को अपनी निश्पपता का साक्षी बना रहा हो दुनिया का दस्तूर है, नहीं लोग बामनों को हजारों रुपे क्यों दे देते हैं, कौन देखता है, परलोक में मिलता है या नहीं बड़े आदमियों के पास धन है, फूंके, हमारे पास फूंकने को क्या है, लेकिन लोगों को जवाब क्या दोगे, लोग पुछेंगे नहीं, कफन कहा है घीसु हसा, अबे, कह देंगे की रुपे कमर से खिसक गए, बहुत धूंधा, मिले नहीं, लोगों को विश्वास ना आएगा, लेकिन फिर वही रुपे देंगे माधव भी हसा, इस अनपेक्षित सौभागय पर बोला, बड़ी अच्छी थी बेचारी मरी तो खूब खिला पिलाकर, आधी बोतल से ज्यादा उड़ गई, घीसु ने दो सेर पूरिया मंगाए, चटनी, अचा, कलेजिया, शराभा खाने के सामने ही दूकान थी माधव लपक कर दो पत्तलों में सारे सामान ले आया, पूरा डिर्व रुपया खर्च हो गया, सिर्फ थोड़े से पैसे बच रहे, दोनों इस वक्त इस शान में बैठे पूरिया खा रहे थे जैसे जंगल में कोई शेर अपना शिकार उड़ा रहा हो न जबाबदेही का खौफ था, न बदनामी की फिक्र, इन भावनाओं को उन्होंने बहुत पहले ही जीत लिया था घीसु दार्शनिक भाव से बोला, हमारी आत्मा प्रसन हो रही है तो क्या उसे पुन्ना होगा माधव ने श्रद्धा से सिर जुका कर तस्दीक की जरूर से जरूर होगा भगवान, तुम अंतर्यामी हो, उसे बैकुंट ले जाना, हम दोनों हृदे से आशिरवाद दे रहे हैं आज जो भोजन मिला वह कभी उम्र भर ना मिला था, एक शन के बाद माधव के मन में एक शन का जागी बोला क्यू दादा, हम लोग भी एक ना एक दिन वहाँ जाएंगे ही घीसु ने इस भोले भाले सवाल का कुछ उत्तर ना दिया, वह पर लोग की बाते सोचकर इस आनंद में बाधाना डालना चाहता था जो वहाँ वह हम लोगों से पूछे कि तुमने हमें कफन क्यों नहीं दिया तो क्या कहोगे कहेंगे तुम्हारा सिर, पूछेगी तो जरूर, तू कैसे जानता है कि उसे कफन न मिलेगा तू मुझे ऐसा गधा समझता है, साट साल क्या दुनिया में घास खोदता रहा हूँ उसको कफन मिलेगा और बहुत अच्छा मिलेगा, माधव को विश्वास ना आया बोला कौन देगा, रुपे तो तुमने चट कर दिये, वह तो मुझसे पूछेगी, उसकी मांग में तो सेंदुर मैंने डाला था कौन देगा, बताते क्यूं नहीं, वही लोग देंगे, जिन्होंने अपकी दिया हाँ, अपकी रुपे हमारे हाथ ना आएंगे ज्यो ज्यो अंधेरा बढ़ता था और सितारों की चमक तेज होती थी, मधुशाला की रौनक भी बढ़ती जाती थी कोई गाता था, कोई डिंग मारता था, कोई अपने संगी के गले लिप्टा जाता था कोई अपने दोस्त के मूँ में कुलहन लगाए देता था, वहां के वातावरन में सुरूर था हवा में नशा कितने तो यहां आकर एक चुल्लू में मस्त हो जाते थे, शराब से ज्यादा यहां की हवा उन पर नशा करती थी जीवन की बाधाय यहां खीच लाती थी और कुछ देर के लिए यह भूल जाते थे कि वे जीते हैं या मरते हैं या ना जीते हैं ना मरते हैं और ये दोनों बाप बेटे अब भी मजे ले लेकर चुस्किया ले रहे थे सबकी निगाहें इनकी और जमी हुई थी दोनों कितने भाग्य के बली है पूरी बोतल बीच में है भरपेट खाकर माधव ने बची हुई पूरियों का पत्तल उठाकर एक भिखारी को दे दिया जो खड़ा इनकी और भूखी आँखों से देख रहा था और देने के गौरव, आनंद और उल्लास का अपने जीवन में पहली बार अनुभव किया घीसु ने कहा ले जा, खूब खा और आशिरवाद दे जिसकी कमाई है, वह तो मर गई मगर तेरा आशिरवाद उससे जरूर पहुँचेगा रोए रोए से आशिरवाद दो, बड़ी गारी कमाई के पैसे है माधव ने फिर आसमान की तरफ देख कर कहा वह बैकुंट में जाएगी दादा, बैकुंट की रानी बनेगी घीसु खड़ा हो गया और जैसे उल्लास की लहरों में तेरता हुआ बोला खा बेटा बैकुंट में जाएगी किसी को सताया नहीं, किसी को दबाया नहीं मरते मरते हमारी जिन्दगी की सबसे बड़ी लालसा पूरी कर गई वह न बैकुंट जाएगी तो क्या ये मोटे मोटे लोग जाएंगे जो गरीबों को दोनों हाथों से लुटते हैं और अपने पाप को धोने के लिए गंगा में नहाते हैं और मंदिरों में जल चड़ाते हैं श्रधलुता का ये रंग तुरंधी बदल गया अस्थिर्ता नशे की खासियत है दू, ख और निराशा का दोरा हुआ माधब बोला मगर दादा, बेचारी ने जिन्दगी में बड़ा दुख भोगा कितना दुख जेल कर मरी वह आखों पर हाथ रख कर रोने लगा चीखे मार मार कर घीसु ने समझाया क्यूं रोता है बेटा खुश हो की वह माया जाल से मुक्तो गई जनजाल से छूट गई बड़ी भाग्यवान थी जो इतनी जल्द माया मोह के बंधन तोर दिये और दोनों खड़े होकर गाने लगे ठगिनी क्यूं नैना जमकावे ठगिनी, पियक्कणों की आखे इनकी ओर लगी हुई थी और ये दोनों अपने दिल में मस्त गाए जाते थे फिर दोनों नाचने लगे उचले भी, कूदे भी, गिरे भी, मक्के भी भाव भी बनाए, अभिने भी किये और आखिर नशे में मदमस्त होकर वहीं गिर पड़े